Hello friends, welcome to Mani Tips channel. तो कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ कि आप सभी अच्छे होंगे। तो आज के इस video में हम इस टॉपिक पर बात करने वाले हैं कि हमें विंटर में किस तेल से बच्चे की massage करनी चाहिए। देखिए, कुछ टाइम से मेरे पास कई लोगों के ये कमेंट आ रहे थे और कई लोग मुझसे ये पूछ रहे थे कि मैम अब विंटर स्टार्ट होने वाली है, हमें विंटर में किस तेल से बच्चे की massage करनी चाहिए या फिर विंटर में बच्चे के लिए कौन सा तेल अच्छा रहता है। तो मैंने सोचा इस टॉपिक पर मैं एक सीक्रेट video कर दूं जिससे कि आपको अपने सवालों के जवाब भी मिल जाए और आपकी हेल्प भी हो जाए। तो आज के इस video में मैं आपको ऐसे चार बेस्ट ऑयल बताने वाली हूँ जो कि आप विंटर में अपने बेबी के लिए यूज़ कर सकते हैं massage के लिए। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है कि अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिए। सब्सक्राइब करते वक्त नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर प्रेस करिएगा और वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिए। तो आइए अब बिना देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहला ऑयल है आलमंड ऑयल, यानी कि बादाम का तेल। देखिए, बादाम का तेल विंटर के लिए बहुत ही अच्छा रहता है बच्चों के लिए। ये बच्चे के शरीर को गर्माहट देता है, इससे बच्चे की स्किन का कलर भी फेयर होता है, बच्चे की मांसपेशियां मजबूत होती हैं, बच्चे की बॉडी को मजबूत बनाता है। तो आप बादाम का तेल सर्दियों में बच्चों के लिए यूज़ कर सकते हैं। इस तेल से आप बच्चे के सिर की अच्छे से massage करिए जिससे कि बच्चे का दिमाग तेज हो और साथ ही साथ बच्चे के फेस पर भी इस तेल को लगाइए जिससे कि बच्चे की स्किन का कलर भी फेयर हो जाए। तो आजकल मार्केट में अलग-अलग ब्रांड के बादाम के तेल मिल रहे हैं। आप किसी भी अच्छे ब्रांड का बादाम का तेल यूज़ कर सकती हैं या फिर आप बादाम रोगन तेल भी बच्चे के लिए यूज़ कर सकती हैं। अब नेक्स्ट आता है ऑलिव ऑयल। देखिए, ऑलिव ऑयल सभी मौसम के लिए बहुत ही अच्छा होता है। आप इसको समर में यूज़ कर सकती हैं, इवन आप विंटर में भी यूज़ कर सकती हैं। विंटर में ये बच्चे के शरीर को गर्माहट देता है, बच्चे की स्किन के कलर को भी फेयर करता है, इससे बच्चे की बॉडी भी स्ट्रांग होती है। तो ऑलिव ऑयल बिल्कुल बेस्ट ऑयल है और आप इसको हर मौसम में यूज़ कर सकती हैं और ये विंटर के लिए भी बहुत ही अच्छा होता है। ये बच्चे की बॉडी को भी वार्म रखता है। तो ये तेल बच्चे को ठंड से बचाता है, बच्चे की स्किन को नरिशमेंट देता है और बच्चे की स्किन जो है ग्लो करने लगती है। अब नेक्स्ट पॉइंट आता है मस्टर्ड ऑयल। देखिए, मस्टर्ड ऑयल सर्दियों के लिए बहुत ही अच्छा होता है। अगर आप बच्चे की मस्टर्ड ऑयल से मालिश करती हैं तो बच्चे को जल्दी सर्दी, जुकाम और खांसी नहीं होता है और बच्चे को ये ठंड से भी बचाता है। और मस्टर्ड ऑयल से जैसा कि हम सभी जानते हैं यह गर्म होता है और बच्चे की बॉडी को भी ये गर्माहट देता है। तो आप मस्टर्ड ऑयल को हल्का गुनगुना करके लगा सकती हैं या फिर आप मस्टर्ड ऑयल में लहसुन, मेथी और अजवाइन डाल करके उसको गर्म कर लीजिए, फिर उसको छान करके शीशी में रख लीजिए और जब भी आप बच्चे को मालिश करने जा रही हैं उस तेल को हल्का सा गुनगुना कर लीजिए। और इस तेल से अगर आप बच्चे की मालिश करती हैं तो बच्चे को कभी भी सर्दी, जुकाम और खांसी जैसी प्रॉब्लम नहीं होती है। इवन आप अगर पूरे सर्दियों में इस तेल से मालिश करती हैं तो बच्चे को ये सब प्रॉब्लम भी नहीं होती है और बच्चे को ठंड भी नहीं लगती है। एक बात मैं और भी बताना चाहती हूँ कि मस्टर्ड ऑयल को कभी भी बच्चे के फेस पर मत यूज़ करिए, क्योंकि मस्टर्ड ऑयल से बच्चे का फेस का जो कलर है वो डल होने लगता है। फेस के लिए हमेशा ऑलिव ऑयल और आलमंड ऑयल ही अपने बच्चे के लिए यूज़ करिए। अब नेक्स्ट आता है डाबर लाल तेल। देखिए, डाबर लाल तेल भी सर्दियों के लिए बहुत ही अच्छा होता है। इससे बच्चे की बॉडी मजबूत होती है, बच्चे जल्दी चलने लगते हैं, जल्दी खड़े होने लगते हैं और ये बच्चों की हड्डी को भी मजबूत बनाता है। तो आप सर्दियों में डाबर लाल तेल भी यूज़ कर सकती हैं। इस पर मैंने एक सीक्रेट वीडियो किया है जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप चाहें तो वहां जा कर के चेकआउट कर सकते हैं। अब सबसे लास्ट पॉइंट आता है देसी घी। आप गाय के शुद्ध देसी घी से भी बच्चे की मालिश कर सकती हैं, लेकिन जो घी आप यूज़ कर रही हैं वो घर का बना हुआ होना चाहिए। कभी भी मार्केट में जो घी मिल रहा है उस घी से बच्चे की मालिश नहीं करनी है। तो घी से भी आप सर्दियों में बच्चे की मालिश कर सकती हैं, ये भी बच्चे के लिए अच्छा होता है सर्दियों में। अब देखिए, सर्दियों में छोटे बच्चों के होंठ जो हैं फटने लगते हैं, स्किन भी ड्राई होने लगती है। तो आप इसके लिए ये कर सकती हैं, रात में सोते टाइम बच्चे की नाभि पर दो से तीन बूंद मस्टर्ड ऑयल की डाल दीजिए। इससे क्या होगा कि बच्चे के होंठ भी नहीं फटेंगे और बच्चे की स्किन भी ड्राई नहीं होगी। अब देखिए, कुछ लोगों का ये भी क्वेश्चन रहता है कि हमें सर्दियों में कितनी बार बच्चे की massage करनी चाहिए। तो देखिए, दिन में दो बार और रात में एक बार आप अपने बच्चे की massage ज़रूर करिए अगर आपका बच्चा एक साल से छोटा है तो, क्योंकि massage से बच्चे का ब्लड सर्कुलेशन अच्छे से होता है, बच्चे के शरीर को गर्माहट मिलती है और बच्चे को ठंड लगने की संभावना भी काफ़ी कम हो जाती है। इसलिए सर्दियों में massage करना बच्चे के लिए और भी ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। तो ये है मेरा आज का वीडियो। तो आप इन चारों में से कोई सा भी तेल अपने बच्चे के लिए यूज़ कर सकते हैं। ये सारे ही तेल विंटर के लिए बहुत ही अच्छे हैं। तो अब मेरी लास्ट में आपसे एक रिक्वेस्ट है, जैसा कि मैं आपसे डेली बोलती हूँ कि अगर वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिए, ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करिए जिससे कि दूसरे पेरेंट्स की हेल्प हो पाए, और इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स, रिलेटिव्स के साथ और दूसरी न्यू मॉम्स के साथ भी शेयर करिए जिससे कि उनको भी सही चीज़ का पता चल पाए और वो अपने बच्चे के लिए सही तेल यूज़ कर पाएँ विंटर में। और चैनल पर पहली बार हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिए। सब्सक्राइब करते वक्त जो रेड कलर का बेल आइकन है उसको ज़रूर प्रेस करिएगा, जिससे कि मैं कोई भी वीडियो डालूँ तो उसकी नोटिफिकेशन आपको आसानी से मिल जाए और आप मेरी सारी वीडियो से अपडेट रहें। तो मिलते हैं अब नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, thanks for watching.